अपशब्द किसी भी बैन जी को, माता जी को, किसी भी भाई को, कभी भी अपशब्द नहीं बोलना चाहिए कोशिश करिये, कोई हमारा बुरा भी कर रहा है, तो भी उसके लिए अपशब्द मुझ से नहीं निकले कई-कई माता हैं, कई-कई भाई लोग धड़ा-धड़ सुरुक हो जाते हैं, गालिया देना हो धड़ा-धड़, क्या-क्या बोलते हैं वो मैं नहीं बोलूँगा लेकिन उट-पटांग, जो मन में आया, इसका ये हो, ये तो यह हो, यह हो, यह राम-राम-राम ये शोभा नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, अपशब्द कभी नहीं बोलगा हवाणी का सार नश्ट होता है भाई, आपके अपशब्द बोलने से सामने वाले का कुछ बिगड़ सकता है, क्या? बोलिये ना, तो जैन पशब्द क्यों बोलनों, सामने वाले का कुछ बिगड़ता नहीं, अपने, आपको पता है, जब हम किसी को उटपटांग बोलते थे, तो हमारी दादी कहती थी कि कादम भाटों पहके है, तो खुदरीच छाटा लाग, कीचड का कुछ नहीं बिगड इन से क्या होगा, उसको देश से निकाल देंगे क्या, उससे कुछ होना जाना तो है, नहीं फिर काय को बड़ड़ाट करना, पर इतना बोलेंगे, पता चलना चाहिए, इसने Kिसी के किसी और का भी कर दे, तो भी बोलेंगे, ये सब नहीं करना चाहिए, अब शब्द कभी नहीं बोलना, स्वबाव बहुत अच्छा रखना मेरे भाई बेन, भगवान को अच्छे स्वबाव के लोग प्यारे लगते